हेलो फ्रेंड्स मैं राणी आप सबका स्वागत करती हूं मेरे चैनल राणीस गूट फुड में आज हम बनाएंगे मटन करी बहुत सिंपल है मटन मैंने लिया है 500 ग्राम जिसे धोकर मैंने चन्नी में पाच मिनट के लिए छोड़ दिया है तेल दो से तीन बड़े चमाच नमक दो चमाच अधरकल हसन पेस्ट एक से देड़ चमाच ये देड़ चमाच है हल्दी पाउडर आधा चमाच मिर्च मसाला पाउडर है ये इसकी रेसिपी मेरे चैनल पर पहले से अपलोड है ये तीन चमाच है टामाटर मिडियम साइज के चार बारिक कटे हुए हराधनिया थोड़ा सा ये मटन करी के लिए थोड़ा सा ज्यादा हरा धनिया हुआ तो अच्छा लगता है चलिए शुरू करते हैं मटन नमक अद्रक लेसंट पेस्ट हल्दी पाउडर मिर्च मसाला पाउडर तेल टमाटर हरा धनिया दाला मैंने उपर नीचे कर लें अगर मेरी रेसिपीज आपको पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें शेयर करें और थम्सब करें चलिए अब गैस आउन करते हैं कि दो से तीन सीटी ले लेंगे दो सीटी लेकर दस मिनट के लिए गैस बन कर देंगे उसके बाद कोकर ओपन करेंगे मटन गला है क्या देख लेंगे अगर मटन गला है तो दोबारा सीटी नहीं लेंगे अगर मटन नहीं गला है तो दोबारा सीटी ले लेंगे ये करी अगर इसमें हम पानी नहीं एड करें तो चार लोगों के लिए हो जाएगी और अगर थोड़ा सा पानी आड़ करेंगे तो चार से पांच लोगों के लिए एकदम सफिशियन्ट हो जाएगे एक बार बना के देखिए आपको बहुत टेस्टी लगेगे कुकर खोल लेते हैं ये देखिए मटन करी बन गई है मटन गल गया है मैं इसमें एक कप उतना पानी डालोंगी और एक उबाल ले लोंगी ये हो गई हमारी मटन करी तयार